Hey Learners, Welcome to Unacademy, My Name is Samir, I teach you English on this platform. तुम्हें जरूर बता दूँगा, कि लास्ट फिफ्टी डेस्ट के एंड तक जब पेपर में देने जाओगे, जब तुम इस दिन पेपर दोगे, उस दिन English section तो अच्छा जाएगा ही जाएगा, सची बता रहा हूँ, अभी मुझे पता है कि कुछ बच्चे स्कूल के साथ इ यही है न, पेपर वाले दिन कोई भी आपके reason, कोई भी आपके excuses नहीं, excuses नहीं पूछेगा, या फिर सुनेगा, या फिर accept करेगा, it would be just a scorecard, all India rank, सब यही जानना चाहेंगे, किसके all India rank 1 आई, किसका कितना score आया, किसको कहा NLU में cutoff किया जाएगी, बहुत सारे, बहुत सार कि last, मैंने पूरा अच्छे से last 50 days किया, मैंने उसको हिसाब से, तुम्हें 30 days के हिसाब से, वो वीडियो में बता दिया, कि last 30 days में अपनी vocabulary कैसे improve करनी है, तो उस वीडियो को please refer कर लेना, उसके अलावा, तुम्हारे लिए एक और चीज को मैं aware करवा दू, last 50 days के लिए हम लो पैटन के questions कराने वाला हूँ, अब तुम्हें से कुछ बुच्छे ये बोलो के sir, क्यों करा रहे हो PYQ, पिछले 3 साल का ही pattern चल रहा है, तो मैं तुम्हें simple चीज से ही बताऊँगा, कि अगर अपने pattern को improve करना है, अगर तुम्हें अपने आपको रूबरू कराना है, तो उस पास error spotting और यह सब के questions आते थे, English तो नहीं बदल जाती ना, critical reasoning तो नहीं बदल जाएगी ना, so that's what I mean, like you know, what that's what I mean to say here, कि आपका जो syllabus है, comprehension based syllabus है, questions हिसे पिटे वही art type के आते है, main idea, like you know, figure of speech, क्या author यहाँ पर इंफर्क कर रहा है, किस चीज को conclude कर रहा है, मैं उसकी list भी आ आप लोग को, मैं सारे के सारे P.O.I.Q कराने वाला हूँ, practice questions, जिनकी RCs मैंने editorial RCs बना रखी है, वो इन classes में कराऊंगा, concepts पढ़ाऊंगा, important concepts, अगर तुम इन classes नहीं पढ़ना चाते हैं, तो मैं इस वीडियो में तुम्हें यह बता देता हूँ, कि सबसे पहली चीज, जो पढ़ा रहा हूँ, बच्चो को, खुद को भी अगर बात करूँ, जब मैं तुम्हारी उमर का था, जब पढ़ायाई कर रहा था, तैयारी कर रहा था, तो एक चीज देखी थी, critical reasoning, ऐसे topic सबको आ जाता है, तो मैं से मैं कितनों से पोचूँँगा, premises क्या होते हैं, बता द होगे, assumption क्या होती है, बता दोगे, थोड़ी confusion होती है, क्योंकि उसके concept तो हमें समझ में आ जाता है, बट जब application practice की बारी आती है, कोई questions आई नहीं होता, गल्ती क्या हो रही है, reason क्या है, reason यही है कि जब हम लोगों ने grammar पढ़ी, हमने उसे fill in the blanks की concept से पढ़ी, हमने कभी भी उसके concept को समझा ही नहीं, जैसे अगर मैं तुम्हें बात करूं, linking verb और helping verb की, इस से हमें पता चलता है कि एक noun, दूसरे noun के साथ किस तरीके से linked है, क्या relation है, जब यह relation पता चलेगा, तभी तो कोई reasoning develop करोगे, कैसे help कर रहा है, कैसे link कर रहा है, there are several reasons, ऐसी बहुत सारे ऐस topics हैं, जो बहुत important topics होते हैं, grammar के, बट हम लोग ignore कर देते हैं, क्योंकि syllabus का part नहीं है, and I totally understand you, जैसे paper दे रहे होते हैं, तो हम लोग सबसे shortcut, shortest way या shortcut बोल दो, इसकी तयारी करके ही, हम लोग हमेशा exam की तयारी करना चाहते हैं, but actually मैं, if you want to score good, grammar बहुत important role play करने वाली है, आप verbs में, helping verb and linking verb, उसके बाद second topic है, pronoun, pronoun में आपको सारे के सारे pronoun पढ़ने हैं, क्योंकि यह हमेशा subject को replace करते हैं, यानि noun को replace करते हैं, तो passages में आपको भी पता है कि, majorially हम लोग कभी भी data को जब आपको दिया जाता है, तो compound statements दी जाती है, तो एक और topic आजाता है, pronoun के साथ साथ types of sentences भी पढ़ने है, जिसमें आपको पता होना चाहिए कि, आपको जो passages मिल रहे है, वो कौन से type के sentences मिल रहे है, उसमें data कैसे present किया जाता है, जैसे compound statement में आपको दो data, एक ही sentence में मिल रहा है, complex Content में आपको conditions दी जा रहे है, उस conditions में कैसे compound statement का ही एक पार्ट होती हैं, यह सार टाइप के pronouns अच्छे से theoretically पढ़ लेना क्योंकि relativity pronoun अभी जब तुम पढ़ोगे सारी चीजों को तुम्हें समझ में आएगा कि मैं यही topics को grammar के क्यों emphasis कर रहा हूँ इसके अलावा जो आपको topics grammar में पढ़ने है वो है tenses prepositions अब एक एक्जांपल देता हूँ तुम समझ जाओगे कि वाई आई वस एम्फेसाइजिंग ओन इस टॉपिक या फिर पर्टिकुलर्ली conjunction या फिर tenses conjunction का अगर मैं एक example दूँ I like you but as a friend I am very sure यह sentence हमेशा आपने कभी ना कभी life अपने सुनाई होगा I like you but as a friend यह जो I like you था फिर उसकी में जो हमने but करके conjunction यूज कर लिया sentence positive से negative हो गया नहीं हो गया जो बच्चे की अच्छी reasoning होगी experience होगा वो समझ गया कि हाँ positive का negative हो चुका है ऐसे ही reasoning यह जो reasoning हमने play किया conjunction का यहाँ पे एक role था ऐसे ही जो मैंने बाकी topics तुम्हें बताए है जब तुम कभी भी एक reasoning extract कर रहे होगे उनका भी equal role होता है तुम एक बाद फिर से तुम्हारे लिए दवारा बता देता हो कि तुम्हें grammar में क्या-क्या पढ़ना है सबसे पहला types of sentences compound simple complex second verbs में helping verb linking verb third topic हमारा क्या होगा pronouns सारे टाइप के pronoun four topic हमारा होगा preposition fifth होगा tenses timeline जाना बहुत ज़रूरी है कि verb कब हो रहा है कैसे हो रहा है न整ितों कैसे समझोगे कि कौन सा कारय घर्या पास्टमें कांसा कारिया continuous हो रहा है हिन्दी में समझ में आ जाता है मगत जब English की बारी आती है सब के सब हम fail कर जाते हैं सची बार बता रहू हूं English में जितने अच्छे हो हिन्दी में समझ जा लग रहे हैं क्योंकि टेंसे बहुत वीक है तुम्हारे जो तुम्हें रीजनिंग पता ही नहीं करने दे रहा कि वह एक्षन हो भी चुका है नहीं हो चुका है और बहुत है वेरियस रीजन से इसके पीछ है तो टेंसे आप समझ गए अब इसके लावा एक एडिशनल टॉपि अब मेजरी जो क्लैट का पेपर हैवह कौम्प्रियेंशन बेस पेपर है सबसे जादर मेजरली ज डाते हैं हमारे पास critical reasoning बेस्ट आते हैं फॉल नंबर लाए जा सकते हैं अगर ये प्राइबर अच्छे से पढ़ लिए कृशनिंग मे तुम्हें से इजी है, develop करनी होती है, critical reasoning की problem ये है, हम लोग बहुत गलत तरीके से पढ़ रहे होते, इसलिए develop करनी पाते हैं तक, जो मैंने तुम्हें sequence बताया कि पहले grammar की concepts अपने सही कर लो, फिर उसके बाद critical reasoning के topics वापस पढ़ना start करो theoretically, फिर देखो application को apply करके, 50 days, अगर रोज तुमने इस application को apply कर दिया, 40 days भी कर दिया, I am very sure, critical reasoning में एक भी number, तुम में से किसी का एक भी number कभी नहीं जाएगा, time management is a totally different thing, जो मैं भी तुम्हें strategy वाले videos में बता दूँगा, कम से कम question attempt करने वाले होगे, और बिलकुल सही attempt करने वाले होगे, actually होता है न, एक एक तुम्हें बहुत चोटा से example देता हूँ, there is a difference between fact and truth, fact सही और गलत हो सकता है, है न, truth उस fact से बहुत influence होता है, हम सब का truth जो होता है, जो हम लोग पढ़ाई कर रहे होते हैं, वो fact का ही तो version होता है, हम लोग closest to the fact जाने की कोशिश कर रहे होते हैं, fact को identify नहीं करते, क्योंकि बच्चे देखो, पढ़ाई न, लगातार जब कर रहा होता है एक बच्चा, ठकता जरूर है, खोता जरूर है, and we as a teacher understand, कि तुमने पहला topic जब पढ़ाई घना स्टार्ट कियोगा, बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, second topic में थोड़ा सा तो उच्छनी छोई जाती है, third, fourth topic तक आते आते, हम ल classes में आना, ज़रूर तुमारी help करेंगे, moving on, ये तो critical reasoning के सारे topic हो गया, grammar हो गया, अब हम एक क्या चीज और करनी है, जिससे हमारा CLAT में, मतलब English section में तो कम से कम 30 में से, अच्छे खासे 25 नमबर आ जाए, अभी तक मेरे लिए ये सही चल रहा है कि मैं थोड़ा सा, सुकून में हो, कि मैंने अभी जो बच्चों से अपने बात करी, 2-3 दिन पहले, तो मैंने उन सब का पूछा कि मौक में स्कोर तुमारा कै कैसा आ रहा है, तो मैं हमेशा ओवराल पूछता था, गलती ये करता था, तो कोई मुझे बताता, 60 आ रहा है, 70 आ रहा है, बर जो मैंने उनसे पूछा, इंग्लिश में किता आ रहा है, तो everyone was answering me, 23, 22, 25, and I was like very happy, it was not just an academy mock, उन्होंने और भी बहुत coaching institutes के mock दियो, और सभ में Thank God, इनका English section तो सही चल रहा है, तो अब मैं जो तुम्हें strategy बताने वाला हूँ, ये अभी मैं अपने बच्चों, अपने students में तो करने ही वाला हूँ, तुम भी कर सकते हो, तुम बिल्कुल apply करके देखो, और ये tested है, previous batches में भी test कियो, और हमाँ पर ये काम करी है, तभी हम print out निकाल लो, कहीं से भी अगर तुम्हें PDF मिल जाती ही दे रहा, various sites online, सच में बहुत sites है, तुम्हें मिल जाएंगे PDF, मतलब ये PDF format में सारे questions, उसको print out निकाल लो, ठीक है, और एक और चीज़ करो, 30 OMR sheet तो at least निकाल लो, 30 to 50, print out निकाल लो, अगर नहीं पता, तो जाओ कही cyber cafe में जाके, पैसे वसे थोटे से खर्च करो, और OMR sheets निकाल लो, और उस questions को, जो तुम PYQ के कर रहे हो, OMR sheets में ही करना, ठीक है, टाइमर, वाइमर के लिए मैं अभी कुछ नहीं बोलूँगा, वो एक different separate हमारा एक बिल्कुल वीडियो होगा, यूँकि strategy में लग जाएगा बेटा 15-20 minutes अच्छे से समझाने में कि कौन सी चीज कैसे करनी है, तो फिलहाल के लिए बस अभी syllabus cover, और last 50 days में हमें क्या करना है, कैसे करना है, वो मैं भी बता दे रहा हूँ, सबसे पहली चीज, OMR sheet, PYQ questions, अब इसके अलावा बच्चे, हम लोग यह सोचते हैं कि हमें नह analyze the questions, वो कहां से passage लेके आते हैं, वो किस तरीके कि तुमसे questions पूछते हैं, क्या तुमसे comprehend करने की expected सकते हैं, तो अगर तुम पिछले 14 साल की questions solve कर लोगे, I am very sure तुम glad कि जो paper creating वाले consternrium है, उसको पूरा का पूरा understand कर लोगे, हम teachers यही तो करते हैं, हम इनके brain को कैसे पढ़ तो मैं लगता है कि हमारे वापे कोई दोस्त हो गया, जो हमें बता रहा होगा कि paper कैसे आता है, हम लोग जो concept को predict करते हैं, वह concept के question आ जाते हैं, क्योंकि वो concept को एक pattern में repeat करते हैं, जब तक तुम यह solve नहीं करोगे, तुम कभी भी इससे समझ नहीं पाऊगे, और तुमारी जो preparation journey है, बच्चे वो सिर्फ और सिफ एक preparation journey बनके रहा जाएगी, क्योंकि in the end, we both know, हमें सिर्फ और सिफ हमारे scorecard पर judge किया जाएगा, हमें यह नहीं देखा जाएगा कि हमने 10 घंटे पढ़ाईगी, हमसे यह नहीं पूछा जाएगा कि तुमने कितने बार रोई होगे रा काई नहीं आई, तो मुस्कुरा के तुम्हारी life से आगे निकल जाएगे, और कोई तुम्हें पूछेगा नहीं तुम्हारी यह पूरी के पूरी साल, महीनों की जो journey है, राक बन जाएगी, तो इससे बचते हैं, सबसे पहले जीज़ पीवाईक्यू के questions करते हैं, ठीक है, sample आटिकल्स की एक list बना रहा हूँ, जो मैंने बच्चों को अभी प्लस वाले students को अपने share की थी, तुमसे भी कर दूँगा, in the future, जैसे हमारा एक वीडियो बनेगा, वो strategy वाला, या फिर how editorial वाले, जैसे editorial आटिकल्स को पढ़ना चाहिए, last minute में अभी, तो मैं उसके लिए त तुम्हारे उस वीडियो में 200 articles जाल दूँगा, जो कि मैंने self-curate किये हुए, Hindus, Indian Express और कुछ international उससे, बट तुम्हारे साथ ये कि CLAT का paper जो आया है, मैंने अभी जब विश्रिवेस passages देखें है, वो हमेशा Hindus या फिर Indian Express से ही निकला है, कुछ इक्के दुक्के होंगे, जो कि हाँ कुछ magazine से आये हैं, बट majorly, blindly, passages Hindu से आये हैं और Indian Express से आये हैं, तो तुम्हें क्या करना है, मैंने देखा YouTube के चैनल में हो, या फिर बहुत सारे बच्चे टेलिग्राम में भी मतलब एक दूसर से share करते रहते हैं चीजों को, कभी भी हिंदूस के article जो जो पढ़ रहे हो, एक certain themes में तुम सब भी हम लोग description में इसका आइड कर देंगे, यह themes के जब भी तुम articles पढ़ रहे हो, अपने आप से कुछ सवाल पूछने है, पहला सवाल, author का main idea क्या है, दूसरा सवाल, इसका title क्या हो सकता है, दिया होगा यार महाँ पे article में, बट इसका title और क्या हो सकता तुम दोगे उसको title, फिर उसके बाद third सवाल पूछोगे, author जो है, किस-किस चीजों को चुनेगा, इस इस passage में author ने किन-किन चीजों को चुना है, या फिर किन-किन चीजों को बड़ा emphasis किया है, फिर उसकी opposite statements उसके आगे लिख दोगे, एक-एक line छोड़के लिखना ताकि कि उसकी opposite statements उन लिख सको, इसे strengthening और weakening strong हो रहा होगा, इसके बाद तुम्हें ये conclude करना है कि इस पूरे article को अगर मुझे एक line में लिखना हो, तो मैं क्या लिखूंगा, वो करोगे, और उसके अलावा कि similar concept के ऐसी कौन-कौन सी चीज है, जैसे for example गाड़ियों के साथ हम कर सकते, reasoning skills improve करता है, ये सवाल पूछ लोगे न, automatically ही तुम्हारा एक RC practice हो रहा है, reading हो रही है, comprehension improve हो रही है, ताकि जो तुम समझ रहे थे, ऐसे कम से कम 50-100 articles के साथ भी कर लोगे न, paper से पहले, दो आर्टिकल के साथ भी कर लोगे daily में, तुम्हारे reading comprehension में एक number नहीं जा रहा क्योंकि अभी तक हम लोग न, आदे टाइम तो यहीं ढूण रहोते है, reading combination practice कहां से करें, improve कहां से हो, हमें हमें पता नहीं, PYQ करोगे, और ये ये जो technique में तुम्हें बता रहा हूँ, अगर ये last, तुमने 50 days में कर ली, English में नंबर कहीं नहीं जा रहे, I swear, इसके लावा मै एक topic तुम्हें अभी नहीं बताया, वीडियो के starting में, that was figure of speech के questions, ये आते ही आते हैं, figure of speech के questions के लिए अगर तुम्हें नहीं बता, तो I am very sure, मेरी ये class हो रखिए, उसका भी link में तुम्हें दे दूँगा, जब भी मुझल से future में मिलोगे, यहां पर मैं तुम्हें बता द पूशे जा रहे हैं, तुम खुद भी देखो कि PY के questions यही question पूशे जा रहे हैं, हम लोग को जो problem आ रही है, हम लोग motivated नहीं है, हम ज़्यादा सोच रहे हैं, हम घबरा रहे हैं इस paper को लेके, हमें ये डर लग रहा है कि हमारा paper ना छूट जाए, हम बतलब वहां पे जाके बिलकुल से, वह था ना lost feel ना करें, जैसा अभी हम लोग feel कर रहे हैं, हमारे mock में number नहीं बढ़ रहे है, reason यही है, क्योंकि reasoning नहीं improve हो रही है, सची बात है, तुम्हारे number इसलिए improve नहीं हो रही है, क्रिटिकल reasoning नहीं हो रही है, तो उसको improve करने के लिए भी मैं तुमें tips अ हम सब मिल के आज भी crack कर सकते हैं, जाके चीजों को अगर तुम्हें लगता है कि अभी तक तुम बहुत पीछे हो, तो सबसे पहली चीज हारनी माननी, खुद पर भरोसा रखना है, क्योंकि तुम ही खुद को हरा सकते हो, या तो तुम ही खुद को गिरा सकते हो, और ये भी बड़ी सची बात है, तुम्हें भी बताए, लाइफ में हम लोग ना दूसरों से distract नहीं होते, सोशल मीडिया से distract नहीं होते, हम खुदी को distract करते हैं, ये तुम लोग को अभी लाइन नहीं समझ में आएगी, बट अगर कभी भी फुरसत मिले, पांच कुरिट अपने साथ बैठना, और डोटिस करना कि सबसे बड़े दुश्मन और सबसे बड़े दोस्त, तुम खुदी के होते हो, ख्लैड का सबना देख रेए हो, मगर क्या मेहनत कर रहे हो, 70,000 लोगों से डर रहे हो, मगर क्या उन 70,000 को घूरने की हिम्मत कर रहे हो, उनसे बेटर पढ़ने की ह का पेपर है किस तरीके से पढ़ना है सब करके आएगा बट ऑल इंडिया रैंक जिसकी आती है ना सिफ एक ऐसे इंसानों की आती है जो अपने पर भरुसा करते हैं अपने आपको तिल दी एंड पढ़ाई पर लगाते हैं किसी दिन 5 घंटे पढ़ोगे किस दिन 30 मिनट पढ़ तुम बिल्कुल से नंबर लेके आओगे तो इस वीडियो को जो मैं तुम्हें बताया है इन चीजों को बहुत ध्यान रखना हम है तुम्हारे साथ ऐसे वीडियो बनाते रहेंगे तुम्हारी हेल्प करते रहेंगे तो फरोसा रखो और खुद के साथ रिलाक्स होके मन आता रहूंगा और क्लास में मुझे जरूर आके बताना कि हाँ यह वीडियो कैसा लगा तो सी यू आल इन माइक्लास अगर तुम अडिशनली अगर सब्सक्रिप्शन लेना चाहो तो मेरा कोड साम यूज कर सकते हो यह क्लास फ्री पेड दोनों होती है अगर फ्री क्लास मे मैक्सिम्म डिसकाउंट चाहिए तब भी साम कोड लगा लेना एंड आल दी इवैस बच्चे भरोसा रखना हो जाएगा मेरा अश्रिवा तुम्हें साथ है आल दी पेस्ट